बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की रेसिपी बहुत ही यूनिक है, बहुत ही मज़े की है और इसमें एक सीक्रेट सॉस है जो आपको आगे जाके पता चलेगा। यहाँ पे आपने आधा कप जो है वो नीम गर्म पानी ले लेना है। उसके अंदर आपने टू टीस्पून यीस्ट की ऐड कर देनी है और आपने टू टीस्पून ही शुगर ऐड कर देनी है। और आपने इसको मिक्स करके 10 मिनट के लिए ढाँप के रख देना है साइड पे, ताकि अगर आपकी यीस्ट एक्टिव हो गई तो वो बबल्स की शेप में बन जाएगी। और अगर यीस्ट ख़राब हुई तो वो बबल्स की शेप में नहीं आएगी और इसका मतलब कि वह एक्टिव नहीं हुई है। अब हम एक बाउल ले लेंगे, उसके अंदर हमने तीन कप जो है वो मैदे के ऐड कर देने हैं। आप इसको छान लीजिएगा। इसके बाद आपने इसके अंदर वन टीस्पून जो है वो सॉल्ट का ऐड कर देना है, नमक का। ये देखें जी हमारी माशाल्लाह से यहाँ पे जो यीस्ट का मिक्सचर है वो एक्टिव हो चुका है। अब हम इस मिक्सचर को डायरेक्ट अपने मैदे में ऐड कर देंगे। अब आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। आपने ये रेसिपी स्किप नहीं करनी कहीं भी, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स हैं और बहुत इंपॉर्टेंट सॉस है जो आपको आगे जाके पता चलेगी। अब आपने गर्म पानी मतलब कि नीम गर्म पानी आपने लेना है थोड़ा थोड़ा, जितना कि आपकी डो को ज़रूरत है मिक्स होने में। आपने ग्रेजुअली इसमें जो है वो पानी ऐड करना है। आप देखें माशाल्लाह से हमारी जो डो है वो मिक्स हो चुकी है। अब हमने इसके ऊपर जो है वो one and half tablespoon oil का डाल देना है। उसे ग्रीस करके हम इसको ढाँप के रख देंगे। कम से कम आपने इससे एक से दो घंटे तक ढाँप के रख देना है ताकि जो हमारी डो है वो साइज़ में डबल हो जाए। अब आपने डो को साइड पे कर देना है और दूसरी साइड पे आपने एक पैन ले लेना है। उसके अंदर आपने तीन से चार टेबल स्पून ऑयल के ऐड करने हैं। मैंने तकरीबन हाफ़ के जी के करीब यहाँ पे चिकन बोनलेस लिया है। अब मैं इसके अंदर वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करूँगी और उसको अच्छे से भून लूँगी। अब हम यहाँ पे वन टीस्पून के करीब नमक लेंगे, वन टीस्पून के करीब हम इसमें काली मिर्च लेंगे, वन टीस्पून के करीब हम इसके अंदर जो है वो कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे। अगर आपको नमक कम लगे तो आप और ऐड कर लें। अब हम इसका जो पानी है चिकन का वो अच्छे से ड्राई कर लेंगे और लास्ट में हम इसके अंदर वन टेबल स्पून के करीब दही डाल देंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जी हमारा जो पानी है वो ड्राई हो रहा है चिकन का और ये ऑलमोस्ट कंप्लीट कुक हो चुकी है। अब हम चिकन को निकाल लेंगे साइड पे और हम उसी पैन के अंदर शिमला मिर्च ले लेंगे, कटी हुई चॉप कर लेनी है आपने। अब जी इसके अंदर जाएगा वन टेबल स्पून के करीब ग्रीन ऑलिव्स और वन टेबल स्पून ही मैंने इसमें जो है वो चॉप्ड अनियन डाला है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसके ऊपर वन टीस्पून बटर डाल लीजिएगा। मक्खन से जो है वो जो वेजेस होती हैं बहुत अच्छे से सोते हो जाती हैं और बहुत कमाल का फ्लेवर आता है, खुशबू भी। अब जी हमारी जो माशाल्लाह से डो है वो साइज़ में डबल हो चुकी है। ये देखें जी कम्प्लीटली ये राइज़ हो चुकी है। अब हम इसको अच्छे से नीट कर लेंगे। इसको आपने गूंद लेना अच्छे से। कम से कम आपने इसे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से नीट करना है। ये देखें जी, ये कम्प्लीटली हो चुकी है नीड। अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं।
अब जी ये देखिए माशाल्लाह से कंप्लीट हो चुका है। अब हमने इसी डो के ऊपर थोड़ा सा जो maida है वो डस्ट कर लेना है। अब आपने इसको एक शेप दे देनी है राउंड सी। इसके बाद आपने इसे अपने बेलने से बेल लेना है रोटी की तरह। आपने इसे कम्प्लीटली जो है वो अच्छी तरह बेल लेना है ताकि ये पतली सी रोटी की शेप में आ जाए, क्योंकि जितनी पतली रोटी बेल बेलेंगे आप वो उतनी अच्छी बनेगी। अब आपने किसी भी साइज़ का कटर ले लेना है और आपने इसको कट कर लेना है इस तरह से। तीन कप के maida की डो से तकरीबन मेरे जो थे वो फिफ्टी मिनी पीटा बाइट्स की ब्रेड जो थी वो बन के तैयार हो चुकी थी। और माशाल्लाह इतनी कोई कमाल ये राइज़ हुई थी कि मैं आपको क्या बताऊँ। अब आपने इसकी शेप्स बनाने के बाद इसको दस मिनट ढक के रख देना किसी भी रुमाल से। अब हमने जी सॉस बना लेनी है। सॉस के लिए हमें चाहिए दो टेबल स्पून गार्लिक मायो, दो टेबल स्पून हमें चाहिए इसमें सिंपल मायोनीज़, वन टेबल स्पून हमने इसमें डालनी है sriracha sauce, one table spoon हमने इसमें डालनी है chilli garlic sauce, one table spoon हम इसमें ऐड करेंगे chilli garlic ketchup, one teaspoon हम इसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च, एक दो पिंच आपने इसके अंदर नमक ऐड कर लेना है। इसके बाद आपने एक लेमन जो है इसके ऊपर ऐड कर देना है स्क्वीज़ करके। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जी हमारी perfect chilli sriracha sauce ready है विद गार्लिक मायो टेस्ट। मज़ा ही आ जाएगा आपको इस सॉस से। अब हमने एक पैन ले लेना है। अगर आप उसको ग्रीस करना चाहें तो आप इसको हल्के से ऑयल से ग्रीस कर लें, वरना ऑयल की ज़रूरत नहीं है। अब आपने इसको बिल्कुल हल्की आंच पे एक से दो मिनट एक साइड से पकाना है और एक से दो मिनट आपने इसको दूसरी साइड से पलट के पका लेना है। ये देखिए माशाल्लाह से आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो ब्रेड है वो माशाल्लाह से फूल रही है, डबल हो रही है साइज़ में। अब आपने इसको ऐसे हल्का सा लाइट ब्राउन कलर दे देना है और ये डन है जी। अब आपने इसी तरह एक करके, दो करके, तीन करके, चार करके, पाँच करके अपनी जो mini bites हैं वो रेडी कर लेनी है। अब जी आपने जो सॉस है उसको स्प्रेड कर लेना है ब्रेड के ऊपर। अब हम इसके बाद अपनी जो chicken है जो हमने कुक की हुई है ऑलरेडी हम उसके ऊपर रख देंगे। ये देखें जी, और ये मेरा बेटा मेरी हेल्प कर रहा था माशाल्लाह। <laughs> तो जी ये chicken की फिलिंग भी चली गई ब्रेड के ऊपर। अब हम इसके ऊपर जो हमारी वेजेस थी उसको हम chicken के ऊपर डाल देंगे इस तरह से। अब जी आपने दोबारा से इसके ऊपर सॉस जो है वो लगा देनी है, स्प्रेड कर दें। और ये माशाल्लाह से हमारी जो है simple small pita bread mini bites जो है वो रेडी हो चुकी है। तो जी जितनी क्यूट बेबी सी लग रही है देखने में उतनी खाने में मज़े की थी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसको लाइक करें, इस पर कमेंट करें। अल्लाह ताला हम सब के दस्तरखान में बरकत डालें, हम सबको अपनी अमान में रखें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।